नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। Hartalika Teej का जो महिलाएं शादीशुदा है या जो कुमारी लड़कियां हैं उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए देवी पार्वती ने सबसे पहले इस व्रत का पालन किया था। Hartalika Teej व्रत करने से महिलाओं को वैवाहिक आनंद की प्राप्ति होती है और जीवन बड़ा खुशमय होता है। साथ में पति की लंबी उम्र भी आपके जीवन में प्राप्त होता है। इसलिए महिलाओं के लिए ये व्रत काफ़ी महत्वपूर्ण है। आज हम आपको बताएंगे कि Hartalika Teej पर क्या है खास पूजा विधान, शुभ मुहूर्त क्या होगा, किस समय आपको पूजा करना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इसके साथ साथ Hartalika Teej के क्या है नियम, नियम के अनुसार अगर आप पूजा करेंगे तभी आपको फल की प्राप्ति होगी। इसके साथ साथ आपको भगवान शिव की पूजा करने से इस दिन क्या क्या लाभ की प्राप्ति होगी, तो बने रहिए हमारे साथ। हम आपको बताएंगे Hartalika Teej का क्या है शुभ मुहूर्त, क्या इस दिन आपको खास करना है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को Hartalika Teej का व्रत रखा जाता है। इस साल Hartalika Teej व्रत 30 अगस्त 2022 को रखा जाएगा। इस दिन सुहागिन महिलाएं अखंड सौभाग्य की कामना के साथ व्रत रखती है और पूजा करती है। वहीं कुमारी लड़कियां भी अच्छे वर की कामना के साथ इस व्रत को रखती है। Hartalika Teej सुहागिन महिलाओं के लिए खास होता है। मान्यता है कि इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती है। मान्यता है कि भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि के हस्त नक्षत्र में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से बहुत लाभ मिलता है। Hartalika Teej अविवाहित लड़कियों और विवाहित महिलाओं दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। Hartalika Teej व्रत निर्जला रखा जाता है। इस दिन अन्न और जल का बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए देवी पार्वती ने सबसे पहले इस व्रत का पालन किया था। Hartalika Teej व्रत करने से महिलाओं को वैवाहिक जीवन की आनंद तो प्राप्त होता ही है, साथ में वैवाहिक जीवन सदा के लिए हमेशा खुशमय रहता है। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि यानी कि 19 अगस्त 2022 को दोपहर तीन बजकर के बीस मिनट से लेकर के 30 अगस्त 2022 की दोपहर तीन बजकर के तैंतीस मिनट तक ये रहेगी। पूजा के लिए शुभ मुहूर्त होगा 30 अगस्त को सुबह छः बजकर के पाँच मिनट से लेकर के आठ बजकर के अड़तीस मिनट तक। इस बीच में अगर आप पूजा करते हैं तो यह आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा।
शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए माँ पार्वती ने इस व्रत को रखा था, इसलिए इस व्रत का महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तब पार्वती जी के तप और आराधना से प्रसन्न होकर के भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। Hartalika Teej में महिलाएं पूरे दिन बिना जल ग्रहण किए व्रत का पालन करती है और व्रत के अगले दिन जल ग्रहण करती है। Hartalika Teej का व्रत सबसे कठिन व्रत में से एक माना जाता है। इस दिन महिलाएं 24 घंटे या उससे अधिक समय तक निर्जला व्रत रखती है। इस व्रत में अन्न के साथ साथ जल का भी त्याग करना पड़ता है। पति की लंबी उम्र और अच्छे पति की चाहत रखने वाली महिलाएं Hartalika Teej का व्रत रखती है। लेकिन ये व्रत जितना कठिन है, इसका उपाय उतना ही ज़्यादा असरदार होता है। इस दिन पूजा का भी खास विधान है। इस दिन पूरे दिन उपवास रखना चाहिए तथा श्रृंगार करना चाहिए। श्रृंगार में मेहंदी और चूड़ियों का प्रयोग तो जरूर ही करना चाहिए। सायं काल में शिव मंदिर में जाकर के भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा भी की जाती है। वहीं घर में घी का बड़ा दीपक भी आप जलाएं और मंदिर अगर आप जाते हैं तो वहां भी आपको घी का दीपक भगवान शिव के सामने अवश्य जलाना चाहिए। माँ पार्वती और भगवान शिव के मंत्रों का आपको जाप भी इस दिन करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण मंत्र है ओम नमः शिवाय। इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं और माता पार्वती के लिए ओम पार्वती पतिये नमः इस मंत्र का जाप करें। पूजा समाप्ति के बाद किसी सौभाग्यवती स्त्री को सुहाग की वस्तुएं भी दान करनी चाहिए तथा उनका आशीर्वाद भी आपको लेना चाहिए। इस दिन काले और सफ़ेद वस्त्रों का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। हरा और लाल रंग के वस्त्र आप प्रयोग करेंगे तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा शुभ रहेगा। मान्यता है कि इस व्रत को करने से महिलाओं को माता पार्वती से सदा सुहागन रहने का वरदान मिलता है। वहीं कुमारी लड़कियों को मनचाहा वर भी मिलता है। माना जाता है कि अगर वैवाहिक जीवन में कोई परेशानी चल रही हो या पति पत्नी में अनबन हो तो इस दिन एक छोटा सा उपाय करने से विवाह से जुड़ी हर समस्या का समाधान पाया जा सकता है। Hartalika Teej के दिन यदि कोई कुमारी लड़की भगवान शिव और माता पार्वती को दो पान और सुपारी के जोड़े चढ़ाते हैं तो उन्हें मनचाहा वर की प्राप्ति होती है। इस दिन माता पार्वती को श्रृंगार की वस्तुएं अवश्य अर्पित करें और Hartalika Teej के अगले दिन वह श्रृंगार की वस्तुएं या तो घर में किसी महिला को आप दे दें या किसी पंडिताइन को दान में दे दीजिए। ऐसा करने से आपको सौभाग्य की प्राप्ति होती है। यदि संभव हो तो Hartalika Teej के दिन ग्यारह सुहागिन स्त्रियों को श्रृंगार की वस्तुएं भी आप भेंट में दें। ऐसा करने से आपको अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस दिन आपको किसी वृद्ध सुहागन महिला को श्रृंगार की वस्तुएं अवश्य भेंट करना चाहिए और उनका आशीर्वाद भी आपको अवश्य लेना चाहिए। ऐसा करने से आपकी पति की लंबी उम्र होगी।
Hartalika Teej के दिन आपको अपने पति के साथ अपने घर के बुजुर्गों का भी आशीर्वाद अवश्य लेना चाहिए। ऐसा करने से आपको भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा अवश्य प्राप्त होती है। इस दिन सुहागिन महिलाओं को अपने हाथ से शिवलिंग बनाना चाहिए। शिवलिंग आप मिट्टी से बना सकते हैं और उस पर आपको बेलपत्र अवश्य अर्पित करना चाहिए। यदि आप ऐसा करती है तो आपके वैवाहिक जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याएं भी समाप्त हो जाती है। यदि किसी लड़की के विवाह में अड़चन आ रहे हैं तो Hartalika Teej के दिन हल्दी से माता पार्वती की प्रतिमा बनानी चाहिए और 40 दिन तक इसकी पूजा करनी चाहिए। आपकी विवाह बहुत ही जल्द हो जाती है। यदि कोई लड़की किसी से प्रेम करती है, उसे अपने पति के रूप में पाना चाहती है, तो Hartalika Teej के दिन एक गुलाब के फूलों की माला लेकर के उसे भगवान शिव और माता पार्वती को अवश्य अर्पित करना चाहिए। यदि आपके जीवन में सुख की कमी है तो Hartalika Teej के दिन माता पार्वती को हरे रंग की चुनरी अवश्य अर्पित करना चाहिए। Hartalika Teej का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। ऐसा मानते हैं कि Hartalika Teej के दिन अगर आप भगवान शिव माता पार्वती की पूजा करते हैं तो आपके जीवन में जो भी समस्या है, वैवाहिक जीवन संबंधित जो भी समस्या होगी, वो समस्या सदा के लिए दूर हो जाती है। Hartalika Teej त्यौहार भगवान शिव और देवी पार्वती के पुनर्मिलन को समर्पित है। एक आध्यात्मिक कथा के अनुसार देवी पार्वती ने भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए तपस्या की थी। हिमालय पर गंगा के किनारे देवी पार्वती ने घोर तपस्या की। देवी की इस दशा को देखकर उनके पिता हिमालय भी उदास हो गए। एक दिन भगवान विष्णु की ओर से महर्षि नारद विवाह का प्रस्ताव लेकर आए, लेकिन जब देवी पार्वती ने इस बात का पता चला उन्हें तो विलाप करने लगी। उसने अपनी महिला साथी से कहा कि भगवान शिव को वे अपने पति के रूप में पाने के लिए वह तपस्या कर रही है। इसके बाद अपने साथी की सलाह पर देवी पार्वती जंगल में चली गई। उन्होंने खुद को भगवान शिव की आराधना में विसर्जित कर दिया। इस दौरान भाद्रपद मास में शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि के हस्त नक्षत्र में देवी पार्वती ने रेत से शिवलिंग बनाया और उसके बाद वह भगवान शिव की पूजा में डूब गई। देवी पार्वती की घोर तपस्या को देखकर भगवान शिव अपने दिव्य रूप में उनके सामने आए और देवी पार्वती को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया। तभी से अविवाहित कन्याएं और विवाहित महिलाएं द्वारा Hartalika Teej का व्रत मनाया जाता है। इस प्रकार इस व्रत के माध्यम से वे भगवान शिव और देवी पार्वती की पूजा करके उनका आशीर्वाद भी लेते हैं। अब Hartalika Teej व्रत के कुछ नियम होते हैं। इस नियम को पालन करेंगे तभी आपको पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होगा, अन्यथा पूजा का आपको फल प्राप्त नहीं होता है। जो महिलाएं शादीशुदा है वह अपने पति की दीर्घायु की कामना के लिए यह व्रत करती है और जो कुमारी लड़कियां हैं वो अपने मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए यह व्रत करती है।
शास्त्रों में हरतालिका तीज व्रत के कुछ नियम बताए गए हैं जिनका पालन करना महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज हम जानेंगे कि क्या वह नियम है जिसका ध्यान आपको अवश्य रखना चाहिए। हरितालिका तीज व्रत का नियम बहुत ही कठिन माना जाता है। यदि कोई महिला एक बार हरतालिका तीज का व्रत करती है तो उसको यह व्रत हर वर्ष करना पड़ता है। यदि महिला किसी कारणवश यह व्रत छोड़ना चाहती है तो इसके लिए व्रत का उद्यापन किसी अन्य स्त्री को दे सकती है। हरतालिका व्रत के नियम में कुछ ऐसे नियम हैं जो आपको अवश्य करना चाहिए। इस दिन स्त्रियां 24 घंटे तक अनाज और जल का ग्रहण नहीं करती है। आपको निर्जला व्रत ही करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि हरतालिका तीज व्रत विधवा महिलाएं नहीं कर सकती है। विधवाएं महिला को ये व्रत नहीं करना चाहिए। हरतालिका तीज व्रत पर भगवान शिव और माता पार्वती जी की पूजा का विशेष रूप से विधि विधान है। उनकी पूजा एक साथ अवश्य करना चाहिए। अगर महिलाएं हरतालिका तीज का व्रत कर रही है तो पूजा करने के बाद सुहाग की सामग्री किसी सुहागिन को दान दीजिए या फिर आप सुहाग की सामग्रियां किसी मंदिर के पुरोहित को भी दान दे सकती है, लेकिन ये दान आपको करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि हरतालिका तीज व्रत रखने वाली महिलाओं को इस दिन रात के समय नहीं सोना चाहिए, बल्कि अन्य महिलाओं के साथ रात भर जागरण करके भगवान शिव माता पार्वती की पूजा कीर्तन करना चाहिए, उनका गीत नाद करना चाहिए। हरतालिका तीज के दिन एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इस दिन आप अपने मन को शांत रखें, गुस्सा ना करें। इस दिन अपने घर के किसी भी बड़े बुजुर्ग से आप अपशब्द ना बोले और ना ही उसका अपमान करें, अन्यथा अगर आप ऐसा करती है तो इससे आपको अपनी पूजा का फल प्राप्त नहीं होगा, आपकी पूजा व्यर्थ ही जा सकता है। हरितालिका तीज का व्रत अपने पति के लिए रखा जाता है, इसलिए महिलाओं को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि इस दिन अपने पति से किसी भी बात को लेकर कोई लड़ाई झगड़ा ना करें और ना ही बेवजह उससे बहस करें। अगर पति पत्नी के बीच किसी भी कारण से उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता है, पत्नी का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता हो या पति का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता हो, तो आप इस दिन एक खास उपाय कर सकते हैं। इस दिन शाम के समय आप भगवान शिव के मंदिर में जाइए, शिवलिंग पर पहले पंचामृत अर्पित कीजिए, इसके बाद जल की धारा भी अर्पित करें और जीवन साथी के स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करें। इस दिन अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से स्वास्थ्य में लाभ अवश्य मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी अगर इस उपाय को करते हैं तो निश्चित रूप से उसके जीवन में भी भगवान शिव माता पार्वती की कृपा प्राप्त होती है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।